किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। और फ्रेंड्स यकीन मानिए हर एग्ज़ाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन आते ही हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्रिकेट खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी 11 खिलाड़ी होते हैं क्रिकेट खेल में। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ कि आपको कैसे याद रखना है कि 11 खिलाड़ी होते हैं क्रिकेट खेल में। देखो फ्रेंड्स तीन, मुख्यतः तीन खेल होते हैं, ठीक है, जो आपने सुने होंगे। एक होता है फ्रेंड्स क्रिकेट, ठीक है, जो कि हम अक्सर टीवी में देखते हैं। दूसरा होता है फ्रेंड्स फुटबॉल और तीसरा कौन सा होता है हॉकी। ये तीन खेल होते हैं। तो आपको याद रखना है कि जो तीन खेल हैं फ्रेंड्स इनमें हमेशा खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है। क्रिकेट में भी ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, फुटबॉल में भी ग्यारह खिलाड़ी एक टीम में होते हैं और हॉकी में भी ग्यारह खिलाड़ी एक टीम में होते हैं। अब देखो फ्रेंड्स यहाँ पे आप क्रिकेट, यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो खिलाड़ी है इसके हाथ में बैट है। अब इस बैट को आप ध्यान से देखोगे फ्रेंड्स, ये देखने में कैसा है, एक की तरह है। कैसा है, एक की तरह है। और जो हॉकी होता है फ्रेंड्स, हॉकी का स्टिक भी कुछ इस प्रकार का होता है, ये भी देखने में एक की तरह ही होता है। तो आपको याद रखना है एक से एक कितना हो गया, ग्यारह खिलाड़ी। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। अब देखो फ्रेंड्स क्रिकेट की बात हुई है तो मैं आपको क्रिकेट से संबंधित कुछ ट्रॉफी बता देता हूँ जो कि एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो देखो देवधर ट्रॉफी या बोल सकते हो Deodhar cup, Duleep trophy, Cooch Behar trophy, Ashes trophy, C K Naidu trophy, J K Bose trophy, Sheesh Mahal trophy, Moinuddin trophy, Irani cup, Ranji trophy, Vijay Hazare trophy. इन सभी ट्रॉफी और कप का संबंध किससे है, क्रिकेट से है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, बास्केटबॉल खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो फ्रेंड्स सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, पाँच खिलाड़ी होते हैं बास्केटबॉल खेल में। फ्रेंड्स आप ये फोटो में देख सकते हो कि बास्केटबॉल खेल कुछ इस प्रकार से खेला जाता है, ठीक है। और इंपॉर्टेंट पॉइंट से बताने से पहले हमको ट्रिक बता देता हूँ कि कैसे याद रखना है आपने। देखो फ्रेंड्स बास्केट, बास्केट से आपके मन में क्या याद आ रहा है, बिस्किट, बास्केट बिस्किट। तो बिस्किट इंडिया का फेमस बिस्किट कौन सा है, पार्ले जी है। तो पार्ले जी कितने का आता है, पार्ले जी आता है फ्रेंड्स पाँच रुपये का, ठीक है। तो आप समझ सकते हो फ्रेंड्स पार्ले जी पाँच रुपये का आ रहा है और बिस्किट से हमने बोला बास्केट, तो बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी हुए, पाँच खिलाड़ी हुए। ये ट्रिक आपने याद रखना है, ठीक है। आपके दिमाग में हमेशा क्लिक हो जाना चाहिए, बास्केट की बात हुई है तो बिस्किट की बात हुई है, बिस्किट का मतलब पार्ले जी कितने का आता है, पाँच का आता है, तो पाँच खिलाड़ी होते हैं बास्केटबॉल खेल में, ये आपको याद रखना है। अब हम बास्केटबॉल खेल से संबंधित प्रमुख ट्रॉफियाँ देख लेते हैं या कप देख लेते हैं। पहला है C Muniswamy cup, S M Arjun Raja trophy, Akhil Bharatiya Ramu memorial trophy और गोल्डन ईगल ट्रॉफी। इन सभी का संबंध है बास्केटबॉल खेल से, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शतरंज खेल में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? फ्रेंड्स क्वेश्चन को ध्यान से समझना आपने, मैंने आपसे पूछा है कुल कितने खिलाड़ी होते हैं, तो कुल दो खिलाड़ी होते हैं शतरंज खेल में। तो सही आंसर क्या है फ्रेंड्स का? ऑप्शन डी, दो खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। और आपने फ्रेंड्स फोटो में आप देख सकते हो कि टेबल पे खेला जाता, टेबल पे रखा होता है ये चेस बोर्ड, तो आमने सामने दो लोग बैठे होते हैं, ठीक है। तो कुल कितने खिलाड़ी हो गए? दो खिलाड़ी हो गए। और आपसे पूछे कि एक तरफ कितने खिलाड़ी होते हैं, मतलब एक टीम में कितने होते हैं, तो एक एक ही होता है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। प्रमुख ट्रॉफी और कप देख लेते हैं। दुबई ओपन, नायडू ट्रॉफी, विश्व ब्लिट्स कप, लिम्का ट्रॉफी, इन सभी का संबंध किससे है? शतरंज खेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हॉकी में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए ग्यारह। हॉकी में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह होती है, मतलब एक टीम में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। और आपको मैंने ऊपर ही बताया था फ्रेंड, तीन जो मेन गेम्स होते हैं जो आप अक्सर सुनते हो, एक होता है क्रिकेट, दूसरा होता है हॉकी, तीसरा होता है फुटबॉल, ठीक है। तो आप इन तीनों में कितने बताए मैंने आपको? ग्यारह बताए थे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सही आंसर क्या हुआ, ग्यारह। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो जो इनके हाथ में स्टिक है, ये देखने में कैसा है, जब इसको सीधा करोगे तो एक, एक ही तरह दिखता है ना ये, तो यहाँ से आपको एक ट्रिक मिल जाता है कि हाँ ग्यारह खिलाड़ी हैं इसमें। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हॉकी खेल से संबंधित प्रमुख कप या ट्रॉफी, तो वो है Beighton cup, Rangaswamy cup, Obaidullah Swarna cup, Aga Khan cup, Abdul Razzaq cup, Azlan Shah cup, K D Singh Babu trophy, lady Ratan Tata trophy, Rene Frank trophy, Dhyan Chand cup, Murugappa gold cup, Stanley cup, Scindia gold cup. इन सभी का संबंध किससे है फ्रेंड्स? हॉकी खेल से है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन सी चार। पोलो टीम में फ्रेंड्स कुल मिला के चार खिलाड़ी होते हैं, ये आपने याद रखना है। देखो फ्रेंड्स पोलो को, पोलो वर्ड आया आपके पास, पोलो इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? पी ओ एल ओ। तो यहाँ पे ट्रिक आपको सिंपल सा मिल जाएगा कि पोलो जो वर्ड है उसमें कितने कितने अल्फ़ाबेट हैं? चार हैं, एक दो तीन चार। तो यहाँ से आपको एक ट्रिक मिल जाता है कि पोलो खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? चार खिलाड़ी होते हैं, ये आपको याद रखना है एक टीम में। पोलो खेल से संबंधित प्रमुख कप और ट्रॉफी देख लेते हैं। Ezra cup, Radha Mohan cup, Prithvi Singh cup, classic cup. और फ्रेंड्स कभी भी जो खिलाड़ियों की संख्या होती है ये हमेशा आपको काउंट करनी है एक टीम में कितनी होती है, ठीक है। ये नहीं कि आप दोनों टीम का काउंट करो, तो हमेशा याद रखना है आपको एक टीम का काउंट करना होता है। तो पोलो में कितने होते हैं? चार होते हैं। क्रिकेट में कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं। हॉकी में भी ग्यारह होते हैं। अगला क्वेश्चन, वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है ऑप्शन बी छः। वॉलीबॉल खेल, वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? छः होती है, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स मैं आपको एक ट्रिक दे देता हूँ। देखो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वॉली। वॉली से आप बोल सकते हो बोली, बोली, ठीक है। अब क्रिकेट मैच हो रहा है, वहाँ पे जोर जोर से बोली कब लगती है? जब क्रिकेट फ्रेंड, क्रिकेट में जब क्रिकेटर जो होता है, बैट्समैन होता है, छक्का मारता है, यानी कि जब वो छः रन मारता है तो जोर जोर से बोली लगती है, तो यानी वॉली से बोली, ठीक है, बोली कब लगती है क्रिकेट मैच में? जब छः रन बनाता है क्रिकेटर। तो यहाँ से आपको ट्रिक मिल जाए कि वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी होते हैं, वॉली बोली। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम इंपॉर्टेंट पॉइंट से वॉलीबॉल खेल से संबंधित प्रमुख ट्रॉफी देख लेते हैं। Grand champions cup, VCC cup, federation cup, India gold cup, super challenge cup, Shivanti Swarn cup, Manarkat MJ Joseph trophy. Friends इन सभी का संबंध है वॉलीबॉल खेल से। और फ्रेंड्स ये जो ये जो कप और ट्रॉफी वाला होता है ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेट बॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है ऑप्शन डी, सात खिलाड़ी होते हैं नेट बॉल में। अब फ्रेंड्स इसका ट्रिक क्या है, देखो नेट बॉल होता है, आपको यहाँ पे लिखना है इंग्लिश में नेट बॉल। आपको कुछ नहीं करना फ्रेंड, जैसे आपने पोलो में चार अल्फ़ाबेट थे, एक दो तीन चार, आपने कहा चार खिलाड़ी होते हैं, वैसे ही नेट बॉल में आपको याद रखना है कि इसके अल्फ़ाबेट आपको काउंट करने हैं, कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो आपको याद रखना है कि नेट बॉल में सात खिलाड़ी होते हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो की क्वालिटी पसंद आ रही है, कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना फ्रेंड्स। और आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, चाहे वो साइंस का हो, चाहे चाहे वो आपका Geography का हो, Polity का हो, Economics का हो, History का हो, कोई भी टॉपिक अगर आपको पढ़ना है डिटेल में तो मुझे कमेंट में बताना, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। ठीक है फ्रेंड्स, और मैंने यहाँ पे आपके सामने फ़ोटो भी लगाया हुआ है ताकि आपको अच्छी अच्छी चीज़ें समझ जाएँ कि नेट बॉल किस प्रकार से खेला जाता है। देखो फ्रेंड्स यहाँ पे पोल है, यहाँ पे एक नेट लगा हुआ है और बॉल को इसमें डालना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, और वॉलीबॉल आप ये देख सकते हो कुछ इस प्रकार से खेला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कबड्डी के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है ऑप्शन ए सात। कबड्डी के प्रत्येक खेल में प्रत्येक प्रत्येक खेल में फ्रेंड्स एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सात। अब फ्रेंड्स ये आपको कैसे याद रखना है कि कबड्डी में सात खिलाड़ी होते हैं। देखो फ्रेंड्स मैंने आपको पहले ही बताया कि जो मेन मेन खेल होते हैं कौन से, फुटबॉल, ठीक है, उसके बाद क्रिकेट, उसके बाद हॉकी, इनमें कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। वही मैंने आपको बताया फ्रेंड्स जो पोलो खेल है, ठीक है, उसके बाद ऊपर मैंने आपको बताया नेट बॉल हो गया, ठीक है, इनमें आपको शब्द काउंट करने होते हैं। तो जैसे पोलो में चार हो गया, नेट बॉल में सात हो गया, वैसे ही कबड्डी को आपने लिखना है इंग्लिश में, कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं। ठीक है, अब देखो कितने शब्द है इसमें, सात हैं, तो कबड्डी में कितने हो गए, सात हो गए। फिर छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं, ठीक है, जो कि एग्जाम टाइम पे काफ़ी यूज़फुल रहती हैं। तो कबड्डी में कितने खिलाड़ी हो गए, सात खिलाड़ी हो गए। अब कबड्डी खेल से संबंधित प्रमुख ट्रॉफी देख लेते हैं, प्रो कबड्डी कप और फेडरेशन कप, इनका संबंध है कबड्डी खेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिम्नास्टिक के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है इसका फ्रेंड्स ऑप्शन बी आठ। जिम्नास्टिक का जो खेल होता है फ्रेंड्स इसमें प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, आठ होती है, ये आपको याद रखना है।
अब देखो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आपके सामने एक फ़ोटो लगाया है, ठीक है। अब ये फ़ोटो में आप ये देख सकते हो कि ये जिम्नास्टिक कुछ इस प्रकार का होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ओलंपिक का लोगो लगा हुआ है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ओलंपिक में ये आपको आठ दिख रहा है कुछ इस प्रकार का, जो ओलंपिक की रिंग्स होती हैं, ठीक है। तो आप याद रखना है ओलंपिक में आठ, जो जिम्नास्टिक होता है फ्रेंड्स में आठ खिलाड़ी होते हैं। और एक ट्रिक और भी होता है, जिम्नास्टिक मतलब क्या वर्ड आ रहा है, जिम वर्ड आ रहा है, ठीक है। तो आप सभी को पता है फ्रेंड्स, जिम जो होता है लोग अक्सर या शाम को जाते हैं या सुबह जाते हैं। तो सुबह कितने बजे जाते हैं वो? आठ बजे जाते हैं या शाम को आठ बजे जाते हैं। तो यहाँ से आपको ट्रिक मिल गया कि जिम्नास्टिक में प्रत्येक खेल में प्रत्येक पक्ष में आठ खिलाड़ी होते हैं। और संबंधित कप और ट्रॉफी है चाइना कप, जो कि एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, खो खो खेल में एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हो खो खो कुछ इस प्रकार का इस प्रकार से खेला जाता है। यहाँ पे दो खंभे होते हैं, एक यहाँ पे खंभा है, एक यहाँ पे खंभा है सफ़ेद रंग का, ठीक है। और यहाँ पे खिलाड़ी बैठे होते हैं, ठीक है। तो अब हमसे पूछा गया कितने खिलाड़ी होते हैं, तो सही आंसर इसका क्या, ऑप्शन ए नौ खिलाड़ी होते हैं। अब कैसे याद रखना है आपको, देखो फ्रेंड्स खो खो को हम कुछ इस प्रकार से लिखेंगे, खो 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 खो, ठीक है। अब कैसे याद रखना है आपको, दो ट्रिक दूंगा फ्रेंड्स मैं आपको, ठीक है। यहाँ पे खो खो लिखा हुआ है, सबसे पहला काम क्या होता है, शब्द गिनने हैं, शब्द गिनने हैं छः, ठीक है, छः हो गए। और आपको क्या करना है, छः को उल्टा कर देना है, छः को उल्टा करो कितने हो जाएंगे, नौ हो जाएंगे। यानी कि खो खो में छः वर्ड थे, यानी छः अल्फ़ाबेट थे, हमने इसको उल्टा किया तो नौ हो गए, यानी कि नौ खिलाड़ी हो गए, ठीक है। यहाँ पे सिंपल सा फंडा है फ्रेंड, देखो यहाँ पे खो खो कितनी बहुत अच्छा ट्रिक बता रहा हूँ अभी। ये खो खो लिखा मैंने यहाँ पे, ठीक है, खो खो लिखा, तो खो खो में कितने हैं, तीन है। और देखो फ्रेंड्स खो खो दो बार आ रहा है, जब भी कोई फ्रेंड दो बार कोई चीज़ आती है हम उसको क्या करते हैं, उसको हम उसको स्केयर कर देते हैं। तो जब तीन का आप स्केयर करोगे कितना आएगा, नौ आएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ये भी ट्रिक था आपके लिए। नेक्स्ट है हमारे पास बेसबॉल खेल में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं, सही आंसर इसका ऑप्शन बी नौ। अब देखो फ्रेंड इसका ट्रिक बहुत ही अच्छा बनाया मैंने, बेसबॉल। तो अब इसमें ना अगर मैं आपको बोलता हूँ कि यार इसको आप इंग्लिश में लिखो, तो यहाँ पे देखो नौ तो आ नहीं रहा, ठीक है। तो इसका सबसे आसान तरीका है बेसबॉल, बेस से आपको या एक वर्ड मन में आएगा बस, ठीक है। तो आप देखते हो फ्रेंड जब भी, भी सुबह सुबह आप जाते हो तो देखते हो कि लोग काफ़ी लोग खड़े होते हैं बस पकड़ने के लिए बस स्टैंड पे। वो क्यों खड़े होते हैं, ऑफिस जाने के लिए। और आप सभी को पता है ऑफिस का टाइम कितना क्या होता है, नाइन टू फाइव, नौ से पाँच बजे तक ऑफिस का टाइम होता है। तो यहाँ से आपको पता लग गया कि बेसबॉल से आपके मन में याद आया बस, बस लेने के लिए लोग खड़े होते हैं ऑफिस जाने के लिए। और ऑफिस का टाइम कितना बजे होता है, नौ से पाँच, यानी कि नौ आपको याद आ जाएगा कि नौ खिलाड़ी होते हैं बेसबॉल खेल में। अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए ग्यारह खिलाड़ी होते हैं फुटबॉल टीम में।
मैंने आपको ऊपर ही बताया था फ्रेंड्स, देखो तीन जो मेन खेल होते हैं, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी, इनमें ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको अभी करवाने वाला हूँ। फुटबॉल खेल से संबंधित प्रमुख कप और ट्रॉफी, तो Rovers cup, Santosh trophy, BC Roy trophy, Nizam gold cup, Merdeka cup, Whittle trophy, Subroto Mukherjee cup, Colombo cup, Durand cup, FIFA विश्व कप, यूईएफए चैंपियंस लीग और आईएफए शील्ड, इन सभी का संबंध है फुटबॉल से, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी बुक है जीके की, हर एग्ज़ाम के लिए यूज़फुल रहती है। 90% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली हमारी बुक से पूछे जाते हैं। रवि जीके के नाम से बुक है, हमारे चैनल का ओरिजिनल ट्रेडमार्क रेड कलर का लगा हुआ है Ravi study I Q GK का। अमेजन फ्लिपकार्ट से आप इसको बाय कर सकते हो, हर एग्ज़ाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है। रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है ऑप्शन सी पंद्रह। रग्बी रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? पंद्रह होती है, ये आपने याद रखना है। तो फ्रेंड्स इसका मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ कि रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है। देखो फ्रेंड्स मैंने आपको ऊपर बताया था फुटबॉल, ठीक है, फुटबॉल में कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं। अब यहाँ पे रग्बी लिखा है फ्रेंड, ठीक है, रग्बी को अगर आप इंग्लिश में लिखते हो कुछ इस प्रकार से लिखोगे, कितने शब्द आ रहे हैं इसमें? पाँच आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ग्यारह था फुटबॉल में, रग्बी में थे पाँच। अब देखो रग्बी फुटबॉल को जोड़ दिया गया तो ऑब्वियस सी बात है फ्रेंड्स ये पाँच इस जगह पे आ गया, तो कितने खिलाड़ी हो गए? पंद्रह खिलाड़ी हो गए, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने याद रखना, छोटा सा ट्रिक था आप सबके लिए। अगला हमारा वाटर पोलो में एक पक्ष में कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है? सही आंसर है ऑप्शन बी सात। वाटर पोलो में एक पक्ष में कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है? आंसर होगा सात। ट्रिक क्या है? देखो फ्रेंड्स यहाँ पे बात हो रही है वाटर, वाटर, ठीक है, और वाटर से आपको चीज़ याद आ रहा है क्या? समुद्र। क्या याद आ रहा है? सात समुद्र, ठीक है। आपने गाना सुना होगा सात समुद्र, ठीक है, सात समुद्र वाला गाना सुना होगा ना आपने, तो सात समुद्र यानी कि वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होते हैं एक टीम में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, टेबल टेनिस में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी एक या दो। टेबल टेनिस में एक टीम में एक या दो खिलाड़ी होते हैं। देखो फ्रेंड्स यहाँ पे एक टीम की बात हो रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, ठीक है, ये टेबल है, ठीक है, और एक तरफ यहाँ पे एक खिलाड़ी है, दूसरी तरफ ये खिलाड़ी है, पर एक टीम की बात हो रही है तो अगर सिंगल पर्सन खेलेगा तो एक खिलाड़ी होगा, अगर डबल की बात होगी तो फिर दो खिलाड़ी होंगे, फिर एक दूसरा यहाँ पे होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब टेबल टेनिस खेल से संबंधित प्रमुख कप और ट्रॉफी देख लेते हैं। बर्ना बैले कप जो कि पुरुषों के से संबंध रखता है, सौथलिंग कप पुरुष खेल से संबंध रखता है, जयलक्ष्मी कप महिला टेबल टेनिस खेल से संबंध रखता है, और राजकुमारी चैलेंज कप जूनियर महिला ओके, टेबल टेनिस खेल से संबंध रखता है ये कप, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, लॉन टेनिस में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए, एक या दो। टेनिस खेल में फ्रेंड्स कोई भी टेनिस मैच हो उसमें जो एक टीम होती है उसमें खिलाड़ी की संख्या होती है एक या दो। यहाँ पे देख सकते हो एक खिलाड़ी है यहाँ पे, और लॉन टेनिस कुछ इस प्रकार से खेला जाता है। लॉन टेनिस खेल से प्रमुख संबंधित प्रमुख कप और ट्रॉफी देख लेते हैं, Davis cup, Billie Jean King cup, ठीक है, ये इनका संबंध है लॉन टेनिस से। अगला क्वेश्चन, बैडमिंटन में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी, एक या दो। अगर सिंगल खिलाड़ी खेलेगा तो एक टीम में एक होगा, अगर डबल्स मैच होगा तो फिर दो खिलाड़ी होंगे। बैडमिंटन खेल से संबंधित प्रमुख कप और ट्रॉफी देख लेते हैं, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, वो है Sudirman cup, Yonex cup, Narang cup, Konica cup, Rahmatullah cup, Thomas cup, Uber cup, Safi Qureshi cup, Chadha cup, Harilela cup, Amrit Diwan cup. काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, कमेंट करके फीडबैक भी जरूर देना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। अगला क्वेश्चन है, स्नूकर में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सबसे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो स्नूकर खेल जो होता है कुछ इस प्रकार का होता है, टेबल होता है यहाँ पे, ठीक है, और इस पर हरे रंग की एक घास बिछी होती है और इसके ऊपर छोटे छोटे गेंद रखे होते हैं, जिससे कि क्या होता है, इसके हाथ में फ्रेंड्स एक स्टिक होता है खिलाड़ी के हाथ में, और इन गेंदों को यहाँ पे चारों कोने में फ्रेंड्स जो होल होते हैं उनमें डालना होता है। तो हमसे पूछा गया कि स्नूकर में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं, सही आंसर इसका ऑप्शन ए, एक खिलाड़ी होते हैं। अब देखो फ्रेंड ट्रिक क्या है, स्नूकर, स्नूकर से आपको याद आ रहा है सन, क्या याद आ रहा है, सन, स्नूकर सन, तो सन मतलब सूरज, सूरज कितना है, एक ही है पूरी मतलब यूनिवर्स में, ठीक है, तो एक आ गया, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। अब है मुक्केबाजी में एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं, आसान सा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये सही आंसर है ऑप्शन बी एक। मुक्केबाजी खेल से संबंधित प्रमुख, प्रमुख कप और ट्रॉफी देख लेते हैं, किंग्स कप। आखिरी क्वेश्चन कर लेते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपके रिवीजन वाला पार्ट भी रखा है, तो रिवीजन वाला पार्ट आप जरूर देखना, और लास्ट में दो क्वेश्चन का टेस्ट भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्क्वैश में एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? फ्रेंड्स यहाँ पे एक टीम की बात हो रही है तो सही आंसर है ऑप्शन बी एक या दो। अगर सिंगल्स में खेला जाएगा तो एक टीम में एक खिलाड़ी होगा, अगर डबल्स में खेला जाएगा तो दो खिलाड़ी होंगे। स्क्वैश खेल कुछ इस प्रकार का होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक रूम होता है, ठीक है, और रूम में क्या होता है कि जो खिलाड़ी होते हैं, अगर सिंगल्स मैच होगा तो दो खिलाड़ी होंगे फ्रेंड्स, ठीक है, अलग अलग टीम के, और उनके हाथ में एक रैकेट होगा और बॉल होगी छोटी सी, उस बॉल को दीवार पे मारते हैं फ्रेंड्स, और इसी इसी तरह गेम खेला जाता है, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स इस वीडियो का एक और बेहतरीन पार्ट आ गया फ्रेंड्स, वो ये है कि जो क्वेश्चन मैंने आपको ऊपर करवाए हैं अब उनको हम फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं ताकि आपको सभी क्वेश्चन के आंसर इसी वीडियो में अच्छे से समझ आ जाएं और याद भी हो जाएं, ठीक है फ्रेंड्स। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, क्रिकेट खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है ग्यारह। अगला क्वेश्चन रिवीजन का, बास्केटबॉल खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है पाँच। शतरंज खेल में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है दो।
हॉकी में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है ग्यारह। पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है चार। वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है छः। अगला क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। नेटबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है सात होती है। कबड्डी के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है सात होती है। जिम्नास्टिक के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है आठ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खो खो खेल में एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है नौ। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। बेस बेसबॉल खेल में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? आंसर है नौ। फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का। रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? आंसर है पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का। वाटर पोलो में एक पक्ष में कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है? आंसर है सात। टेबल टेनिस में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? आंसर है एक या दो। लॉन टेनिस में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? आंसर है एक या दो। बैडमिंटन में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? आंसर है एक या दो। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्नूकर में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? आंसर है एक। मुक्केबाजी में एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? आंसर है एक खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्क्वैश में एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है एक या दो। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 20 क्वेश्चन करवाए फुल डिटेल में फोटो के साथ। उसके बाद सभी क्वेश्चन का आपको रिवीजन करवा दिया ताकि आपको सभी क्वेश्चन के आंसर इसी वीडियो में अच्छे से समझ आ जाएं और याद भी हो जाएं। फ्रेंड्स, अब इस वीडियो का एक और बेहतरीन पार्ट आ गया, वो ये है कि दो क्वेश्चन का टेस्ट जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट में बताना है। उससे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, आपको अगर किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, चाहे साइंस का हो, Polity का हो, History का हो, Economics का हो, Geography का हो, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, वो वीडियो मैं आपके लिए कंप्लीट लेकर आऊँगा। बस फ्रेंड्स, आपने कमेंट ज़रूर करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। टेस्ट के लिए आप सभी को ऑल द बेस्ट. तो पहला क्वेश्चन है, बास्केट बास्केटबॉल खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? चार ऑप्शंस हैं आपके पास, आंसर आपने कमेंट में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का, हॉकी में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? दोनों क्वेश्चन का आंसर फ्रेंड्स आपने मुझे कमेंट में बताना है। फ्रेंड्स, ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी है, ठीक है फ्रेंड्स। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, जो हमारी बुक है जीके की, Ravi GK के नाम से, हर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली हमारी बुक से पूछे जाते हैं, मतलब हमने बहुत मेहनत करी है इस बुक में, ठीक है फ्रेंड्स। Ravi GK की बुक है, हमारे चैनल का ओरिजिनल ट्रेडमार्क लगा हुआ है इस बुक के ऊपर। आप इसे अमेज़न फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.